सुपौल से बड़ी खबर आ रही है। कोसी नदी उफान पर, तटीय इलाकों में बाढ़ जैसे हालात। सुबह तक छह लाख इकसठ हजार क्यूसेक पानी का डिस्चार्ज किया गया है। तटबंध के भीतर की तीन लाख की आबादी प्रभावित हो चुकी है। लोग पलायन करने को विवश हो गए हैं। तीस से चालीस हजार क्यूसेक पानी प्रति घंटे दर्ज किया जा रहा है। इंजीनियर और प्रशासन कोसी तटबंधों का जायजा ले रहे हैं। बड़ी खबर आपको सुपौल से बता रहे हैं, लोग पलायन करने को विवश हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, तटबंध के भीतर तीन लाख की आबादी प्रभावित हो गई है। लोग पलायन करने को मजबूर हो गए। तस्वीरें लगातार हम आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कैसे बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है। चौबीस घंटे मॉनिटरिंग लगातार जारी है और प्रकृति का कहर तो देखिए, बारिश भी नहीं थम रही। लगातार बारिश होने की वजह से भी नदियों में और ज्यादा उफान हो रहा है। यहां तक कि नेपाल में आपातकालीन स्थिति घोषित कर दी गई है ताकि लोगों से ये उन्हें समझाया जा सके कि इस वक्त स्थिति कितनी भयावह हो सकती है। और इसीलिए लगातार माइकिंग के जरिए, मीडिया के जरिए, अलग अलग माध्यम से कोशिश ये है कि लोगों को सतर्क किया जाए, उन्हें सुरक्षित स्थान तक पहुंचाया जाए, सावधान किया जाए। लेकिन ये जो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं जल प्रवाह की, इससे आप समझ सकते हैं कितनी ज्यादा मात्रा में पानी का बहाव हो रहा है। और इस पूरी खबर की अधिक जानकारी के साथ सुपौल से लाइव जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता रवि एस नारायण। सीधे उनका रुख करूंगी। रवि, सुबह का वक्त है, जाहिर सी बात है इस वक्त आप जहां पर मौजूद होंगे पानी का प्रवाह मुझे नजर आ रहा है, आप आधे डूबे हुए हैं, किस कहां पर आप मौजूद हैं, सबसे पहले पूरी जानकारी दीजिए।
देखिए, जिस ढंग से कोसी से पानी का डिस्चार्ज हो रहा है और जो तटीय इलाकों में पानी जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है वो हालात जो है बद से बदतर होते जा रहे हैं। और अभी जब मैं जहां मौजूद हूं वो जरा सोचिए कि सुपौल का जो सदर है इलाका वो है और उसका जो बैरिया पंचायत है वहां पे मौजूद है। और ठीक अभी हम लोग सड़क से किनारे अभी इस गांव में प्रवेश किए हैं और देखिए कमर भर पानी जो है और तमाम जो लोग हैं गांव के अपने अपने सामान जो जो है वो जरूरत के उठा करके और सीधे किनारे आ रहे हैं सड़क पर, तटबंध पर आसरा लेने के लिए। और जरा तस्वीरों में हम कैमरा पर्सन से कहेंगे कि देखिए जो तमाम जो महिलाएं हैं अपने सरों पर रख करके और लगभग कमर से ज्यादा पानी है और किसी तरह से यहाँ से लोग बाहर निकलना चाह रहे हैं। हालांकि लगातार जो है वो मॉनिटरिंग जो है वो कर रही है, विभाग भी कर रही है। क्या लेकर सामान जा रहे हैं?
हाँ सर,
क्या है?
गाँव गाँव में।
गेहूं है, उसको बचा के ले जा रहे हैं।
हाँ हाँ, पूरा है पानी।
पूरा घर में पानी घुस गया है, पूरा घर
हम्म पूरा कट रहा है।
पूरा घर भी कट रहा है।
हम्म वहाँ पर देखिए।
ये जरा देखिए कि यहाँ पे जो लोग हैं वो घर से बाहर निकलना पड़ रहा है,
हाँ सर, घर में पानी घुस गया है पूरा, अंदर में पानी है, घोड़ा पूरा गांव डूबा हुआ है।
पूरा गांव डूब रहा है,
अभी सामान सब बाहर निकाल रहे हैं।
रवि, जरा इनसे पूछिए कि ये शरण लेने के लिए कहां जाएंगे, क्योंकि मैं देख पा रही हूं कि ये सभी अपने पूरे पूरे सामान को लेकर वहां से निकल रहे हैं, लेकिन शरण कहां लेंगे?
सामान सब बाहर निकाल रहा है। ये जरा देखिए कि
क्या प्रशासन की तरफ से उन्हें किसी तरह की कोई जगह दी गई है या खुद से ही वो कहीं जा रहे हैं?
देखिए सबसे सबसे बड़ी जो तस्वीर सुबी, देखिए सबसे बड़ी जो परेशानी यहाँ पे ये है कि आप जरा देखिए कि गांव से तमाम लोग जो हैं वो डूब करके आ रहे हैं। ये खतरनाक है और ऐसे समय में इन्हें नाव की जरूरत है। और कहा जा रहा है कि सरकारी नाव जो है वो मुहैया अभी तक हुई है कि नहीं।
जी
आप लोगों को नाव नहीं मिला?
नहीं मिला सर अभी तक, कोई नो कोई जुगाड़ नहीं अभी तक, साधन नहीं, नहीं कुछ भी नहीं है।
एक भी नाव नहीं? नाव मिला है
नहीं मिले हैं, कुछ भी नहीं मिले हैं, कोई प्रशासन नहीं, नहीं पानी का कोई साधन है, कोई बांधने बुनने का नहीं है, कोई नहीं।
नहीं सर, कुछ नहीं, कुछ नहीं भी है।
तो यहाँ से डूब के ही जाना पड़ रहा है।
और देखिए ना, जाएंगे ना,
तो कहाँ यहाँ से जाइएगा, कहाँ
हाँ, बाने पड़ेंगे, हम कहाँ जाएंगे?
अब यहाँ रहेंगे, यहाँ सब कहाँ जाएंगे? आप लोग, आप लोग आप कहाँ जहाँ बैठेंगे वहाँ बैठेंगे ना।
बांध पे? देखिए हम आपको तस्वीर जरा दिखाते हैं कि रफ्तार जरा देखिए, ये सड़क है और ये पूरे गांव के अंदर की जो रफ्तार है पानी की वो किस कदर है। मैं कोशिश करूंगा सुबह आपको वो तस्वीर दिखाने की कि गांव में जिस कदर पानी घुसा है और एक एक घर में जो जो हालात है उस घर के अंदर की तस्वीर दिखानी बड़ी जरूरी है कि आखिर लोग कैसे तबाह हो रहे हैं। यहाँ पे आपका भी घर पूरा डूब गया है,
हाँ, साफे डूबि गेलै, साफे कटि गेलै।
पूरा कट गया है। ये जरा देखिए कि ये इनका जो घर है उस घर में पानी की अगर रफ्तार देखेंगे तो आप चौंक जाएंगे, लगेगा कि नदी जो है वो बह रही है। तो ये हालात है। अपना कैमरा पर्सन से कहेंगे कि वो वो आपको दिखाए कि किस कदर जो है ये पूरा घर में जो है वो पानी समाया हुआ है और किस रफ्तार से यहाँ से लोग निकल रहे हैं। ये जरा देखिए कि इनके घर में जो संदूक है वो किसी ढंग से निकाल रहे हैं, चौकी जो है वो निकाल रहे हैं, क्योंकि घर का जो निचला हिस्सा है वो भी कट रहा है। ये जरा दिखाने की कोशिश करेंगे कि ये जो निचला घर का जो हिस्सा है वो कट रहा है और कभी भी घर जो है वो पानी में जमींदोज हो सकता है। तो जरूरी है कि जल्दी से यहाँ से निकलना और तमाम जो लोग हैं वहाँ से निकल रहे हैं।
जी
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इन लोग पानी में डूब कर निकल रहे हैं और कहीं से इन लोगों के नाव नहीं मिली है।
रवि, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि ये जो सारे घर हैं, इस वक्त जो तस्वीरें हम आपके
नाव के बारे में आप लोगों ने मांगा था,
कोई नाव का कोई व्यवस्था नहीं है, व्यवस्था नहीं है।
माध्यम से देख पा रहे हैं, ये सारे घर नदी से कितने दूर हैं? क्या ये बिल्कुल तटीय इलाके के घर है जिसकी तस्वीरें आप हम तक पहुंचा रहे हैं?
से काफी दूर है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं वो नदी से काफी दूर है। ये तटीय इलाका है जहां से ये आप समझ सकते हैं कि सामने जो है वो बांध है और जो पूर्वी बांध है, और पूर्वी बांध के जो निचला इलाका होता है जहां पे अगर बाढ़ आती है तो जो ऊपर में रहते हैं लोग, लेकिन इस बार पानी का डिस्चार्ज इतना ज्यादा है कि इस पूरे बांध के नजदीक तक पानी पहुंच गया है। जहां पे लोग रह रहे हैं वो पूरे के पूरे पानी में समा चुका है। सबसे बड़ी बात है कि माइकिंग भी की गई है, लोग बाहर निकले भी हैं, लेकिन समस्या यह है कि अभी तक नाव की व्यवस्था नहीं है और प्रशासन को लगातार ये आगाह करना जरूरी है कि लोग अपने घरों से बाहर तक सुरक्षित जाएं, इसके लिए नाव होना जरूरी है।
जी
और अभी तहकीकात और भी हम लोग करेंगे कि बाहर में उनके शरण स्थली के लिए क्या बनाया गया है और उनको कैसे सुविधाएं दी गई हैं।
वाकई रवि, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण बात की चर्चा की है।
लेकिन तस्वीरें जरा देखिए, छोटे छोटे बच्चियां जो हैं।
लोग अपनी जान जोखिम में डालकर वहां से निकल रहे हैं। जागरूक तो लोगों को किया जा रहा है, लेकिन उनके लिए किसी तरह के कोई इंतजाम ग्राउंड जीरो पर नजर नहीं आ रहे। और देखते हैं कि अब जब ये शरण लेंगे तो क्या वहां पर भी सरकार की तरफ से कोई मुकम्मल व्यवस्था की गई है या नहीं। News eighteen पर लगातार ये तस्वीरें हम लोगों तक पहुंचा रहे हैं, साथ ही साथ सरकार तक भी पहुंचा रहे हैं ताकि वो जागरूक हो सके, सजग हो सके और बाढ़ के प्रति लोगों की जो परेशानी है वो समझ सके। बहुत बहुत शुक्रिया रवि आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इन तमाम लाइव तस्वीरों को हमारे दर्शक और साथ ही साथ सरकार तक पहुंचाने के लिए।
और इसी बीच रांची से भी।